हाय गाइस, मेरा नाम है Parag Pal, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। दोस्तों, इस पार्ट नंबर टू में हम बात करने वाले हैं डिजाइन ऑफ footing के बारे में कि हम डिजाइन ऑफ footing किस तरीके से करेंगे, उसके डायमेंशंस कैसे निकालेंगे, उसका रेनफोर्समेंट डिटेलिंग कैसे करेंगे, ओके, और whole reinforcement detailing using column के हिसाब से हम कैसे करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सब लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जैसे मैंने लास्ट वीडियो में बताया था, it is very essential to design column particularly, जो कि हम हर I S code 456 में हमें दिया गया है कि कौन-कौन से चेक्स करने चाहिए, कौन-कौन सी चीजें आपकी ओके रहनी चाहिए, तब जाके आपका कॉलम डिजाइन होता है। तो ये सारी चीजें आपको फॉलो करनी पड़ेंगी। सिमिलरली आपको डिजाइन ऑफ footing में भी ये सारी चीजें फॉलो करनी पड़ेंगी। तो सबसे पहले जब हम डिजाइन ऑफ footing के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले आपको डेप्थ ऑफ फाउंडेशन निकालना होता है, जिसको हम डीएफ कहते हैं। तो डीएफ जो निकलता है उसका फार्मूला हमने यहाँ पे दिया है आपको, which is Q by R one minus sine of phi upon one plus sine of phi और उसका स्क्वायर। ये हमने यहाँ पे आपको फार्मूला दिया है, ठीक है। तो इस फार्मूला का यूज करके आप सिंपली इस पूरे डेप्थ ऑफ फाउंडेशन को निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे हम अज्यूम कर रहे हैं कि जो फाई रहेगा, ओके, जो एंगल ऑफ रेजिस्टेंस या एंगल ऑफ रिपोज हम कैसे हैं, वो हम यहाँ पे 30 डिग्री अज्यूम कर रहे हैं कि चलो लेट्स कंसीडर कि एंगल ऑफ रिपोज हमारा 30 डिग्री है। तो हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, 30 डिग्री अज्यूम करने के बाद हमने इस फार्मूले में सारी चीजें रख दी। अभी हमारे पास रो भी है, ठीक है, मतलब हमारे पास सेल्फ बेयरिंग कैपेसिटी भी वीडियो के स्टार्ट में हमने बताया। फिर उसके बाद हमारे पास यूनिट वेट ऑफ, uh, सॉइल भी हमारे पास है, वो भी हमने यहाँ पे डाली है, ओके। और उस हिसाब से हमें जो वैल्यू मिली है डेप्थ ऑफ फाउंडेशन, वो हमें मिली है 1.23 मीटर। इसका मतलब कि अगर मैं डेप्थ ऑफ फाउंडेशन करता हूं तो मुझे 1.23 मीटर इतनी डेप्थ मिनिमम रखनी तो पड़ेगी ही पड़ेगी। उसके बाद ये रिक्वायर्ड है, ये बेस्ड अपॉन our dimensions निकली है, based upon our provided data निकली है। लेकिन I S code क्या कहता है? I S code करता है कि मिनिमम 1 मीटर तो होनी ही चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमने उनका मिनिमम वैल्यू भी ले ली, ठीक है। तो हम इस इन दोनों में से कौन सी वैल्यू लेंगे? तो दोनों में से जो वैल्यू आपको लेनी है that is maximum value of two. दोनों में से जो भी मैक्सिमम रहेगी वो वैल्यू आपको लेनी है फॉर एज अ डीएफ। तो वो यहाँ पे आएगी 1.23। तो इट इज वेरी, uh, कोई हमेशा 1.23 असाइन करने में दिक्कत होती है, इसलिए हम इसको 1.25 के रिस्पेक्ट में हम इसको फाइनलाइज कर लेंगे। नाउ नेक्स्ट स्टेप जो आती है हमारी, वो आती है कैलकुलेशन फॉर लोड। हमेशा ध्यान में रखना है, जब हम किसी भी स्ट्रक्चरल मेंबर को कैलकुलेट करते हैं तो डायमेंशन और लोड ये उसके बेसिक पैरामीटर्स होते हैं। अगर आप इन दोनों चीजों को प्रॉपरली मैनेज नहीं करेंगे, इसको कैलकुलेट नहीं करेंगे, तो आप इन चीजों को मैच नहीं कर सकते हो। तो कैलकुलेशन ऑफ लोड मतलब अगर आपको W निकालना है तो सबसे पहले आपको ये आइडेंटिफाई करना पड़ेगा footing के लोड्स के लिए सबसे पहले कॉलम के ऊपर कितना लोड आ रहा है। तो यहाँ पे लोड ऑन कॉलम हमारा आ रहा है 1400 किलो न्यूटन, ठीक है। उसके बाद लोड के साथ कॉलम का सेल्फ वेट भी तो आएगा, तो वो कितना आएगा? वो रहता है हमेशा 10% ऑफ ऑल आउट लोड, मतलब जितना भी ऊपर से लोड आ रहा है उसका 10% हम ये मान के चलते हैं कि उतना सेल्फ वेट रहेगा कॉलम का। सो हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, 1400 का हमने यहाँ पे 10% अज्यूम कर लिया, तो हमें मिल गया कितना 140। ओके, तो ये जब हमें 140 मिल रहा है तो हम ये 1400 प्लस 140 इन दोनों के एडिशन करेंगे तो हमें टोटल लोड मिल गया कितना 1540 किलो न्यूटन। मतलब हमारे पास 1540 किलो न्यूटन अवेलेबल है जिसका यूज आपको करना है for design of footing. Okay, तो देखिए अभी हमने ये लोड फाइनल कर लिया, आगे आने वाले हर एक कैलकुलेशन के लिए आपका यही लोड क्या होगा आगे चलेगा, ठीक है, 1540। उसके बाद अभी हमें चेक करना है साइज ऑफ footing कि भाई हमारी footing की साइज क्या होगी। बहुत बार ये इश्यू होता है कि साइज ऑफ footing निकालना बहुत लोगों को दिक्कत देता है, बट अब आज हम बात करने वाले square footing के बारे में। आने वाले वीडियो में हम स्ट्रैप, कंबाइन, रेक्टेंगुलर इन सारे चीजों के बारे में बात करेंगे, बट आज के इस वीडियो में हम स्क्वायर के बारे में बात कर रहे हैं। तो जब हम साइज ऑफ footing जब हम निकालते हैं स्क्वायर के लिए तो सबसे पहले एरिया ऑफ footing निकालना बहुत जरूरी होता है। तो एरिया ऑफ footing का फार्मूला दिया हो, दिया होता है W upon safe bearing capacity, मतलब जितना भी आपका लोड है, अभी लोड कौन सा लेंगे जो आपके footing के ऊपर आ रहा है 1540। तो 1540 divided by safe bearing capacity which is 200, तो ये आपको कितना मिला 7.7 मीटर स्क्वायर। ऑब्वियसली एरिया है मीटर स्क्वायर में रहेगा और वॉल्यूम हमेशा मीटर क्यूब में रहता है, ठीक है। अभी हमारा नेक्स्ट स्टेप होता है जब हम footing का साइज निकालते हैं तो वो रहता है प्रोवाइडिंग square footing. अभी हमें square footing अगर प्रोवाइड करनी है तो डेफिनेटली साइड स्क्वायर ये फार्मूला लगेगा। अगर मैं रेक्टेंगुलर की बात करूंगा तो बी इंटू डी लगेगा, ठीक है। मतलब डिफरेंट डिफरेंट फार्मूले बेस्ड अपॉन देयर ज्योमेट्री होते हैं। तो आज हम बात करें स्क्वायर के बारे में तो हमारा फार्मूला क्या आएगा, साइड स्क्वायर आ जाएगा, राइट। तो अगर मैं साइड स्क्वायर असाइन कर रहा हूं तो यहाँ पे देखिए 7.7 जो हमें यहाँ पे मिल गया, ठीक है, एरिया ऑफ footing, और साइड स्क्वायर मतलब बी स्क्वायर, क्योंकि हमने जो कैलकुलेशंस, वेट अ मिनट, हमने जो कैलकुलेशंस किए हैं उसमें ये हमारा बीच में कॉलम था, राइट, जिसको हमने small B by small B बोला है, और जो बड़ा footing है उसको हमने capital B by capital B कहा है, राइट। तो उसी बेसिस पे हमने यहाँ पे क्या किया, बी स्क्वायर ले लिया। अभी मैं जब बी स्क्वायर ले रहा हूं तो उसका स्क्वायर रूट मैं यहाँ लगा दूंगा तो मुझे बी की वैल्यू मिल गई विच बिकम 2.77, मतलब मैं राउंड ऑफ 2.8 मीटर वन साइड मेरी बी की होगी। इसका मतलब जो मेरा ये पूरा डायमेंशन है, ठीक है, ठीक है, तो ये जो पर्टिकुलर होगी वैल्यू दिस इज 2.8 और दिस बिकम 2.8।
Okay, that is final value. Now अगर मैं नेक्स्ट मेरे प्रेजेंटेशन के ऊपर जाता हूं तो उसके बाद मेरी नेक्स्ट स्टेप होती है अपवर्ड प्रेशर इंटेंसिटी, और उसके बाद आपको यह भी निकालना होता है कि डाउनवर्ड प्रेशर इंटेंसिटी। अभी अपवर्ड डाउनवर्ड ये क्या है आगे वाले, आने वाले स्टेप्स में आपको पता चल जाएगा, लेकिन एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको करनी है, सॉरी फॉर इंटरप्शंस, बट आपको इस चैनल को गाइज डेफिनेटली सब्सक्राइब करना है और जो नया चैनल है उसको भी सब्सक्राइब कीजिए, बिकॉज इन दो चैनल आपको काफी हेल्प करेंगे। सो, जब हम अपवर्ड प्रेशर इंटेंसिटी निकालते हैं वो हम हमेशा डिफाइन करते हैं बाय यूजिंग द फैक्टर जिसको कहते हैं PU. Okay, upward pressure intensity हमेशा हम पीयू से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। इसका एक फार्मूला होता है दैट इज 1.5। यहाँ पे आप देखिए PU is equals to 1.5 multiply by P divided by P B square. तो 1.5 तो हमारा हो गया फैक्टर, P मतलब जो आपका कॉलम का लोड आ रहा है वो पर्टिकुलर लोड, और जो B है that is side of footing, जो भी आपकी footing की साइड है वो साइड। तो उससे जो आपका फैक्टर लोड निकलेगा, अभी पीयू मतलब क्या निकल रहा है, अपवर्ड प्रेशर इंटेंसिटी, तो वो किस बेसिस पे निकलेगी, आपके कॉलम के लोडिंग के बेसिस पे निकलेगी। बट आपने अगर यहाँ पे प्रॉपरली गौर किया होगा तो जो वन पॉइंट, जो 1400 है हम इसको 1.5 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, मतलब हम उसको फैक्टर्ड में कन्वर्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपको अपवर्ड प्रेशर इंटेंसिटी मिल रही है वो 267.86 किलोन्यूटन पर मीटर स्क्वायर मिल रही है, ओके, जिसको हम 268 बोल देंगे, ओके, राउंड ऑफ करेंगे उसको, आप 270 भी कर सकते हैं, बट मैंने उसको मोटा मोटा 268 कर लिया। नाउ तो हमारे पास यहाँ पे पीयू मिल गया 268 किलोन्यूटन पर मीटर स्क्वायर। अभी उसके बाद आपको निकालना क्या होता है, फैक्टर्ड बेंडिंग मोमेंट। देखिए हमेशा जब आप, एक सिंपल सी बात है, जब आप किसी भी डिजाइन कर रहे हो आपको मूवमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपके पास मूवमेंट नहीं है तो आप कुछ डिजाइन नहीं कर सकते हो। तो आपको मूवमेंट निकालना है तो उसके लिए सबसे पहले आपको फैक्टर्ड बेंडिंग मोमेंट निकालना पड़ेगा। लेकिन उसके लिए आप इस पूरे जो कैलकुलेशन मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ, एक डायग्रामेटिकल रिप्रेजेंटेशन जो आप यहाँ पे देख पा रहे हो, ठीक है, यहाँ पे हमने क्या किया है, क्रिटिकल सेक्शन लिया है। This is one, uh, you know top view of footing, column and footing. जो एक्सटर्नल वो एक्सटर्नल जो बाउंड्रीज है, ओके, वो आपकी footing है। देखिए जैसे ये यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, this is what your footing, okay, और जो इंटरनल है वो आपका कॉलम है, जो स्मॉल बी बाय 0.45 हमने बताया। तो हमने क्या किया है, हमेशा ये ध्यान में रखना कि एक पर्टिकुलर साइड हम मान के चलते कि हमारा जो कॉलम है ऐसा टेंड होगा, तो एक पर्टिकुलर क्रिटिकल कंडीशन में footing आपके नीचे से, से ऊपर आएगी। तो हम मान के चलते कि हमारा ये जो सेक्शन है जो रेड कलर में मैंने हाईलाइट किया है वो आपका क्रिटिकल सेक्शन है। तो क्रिटिकल सेक्शन की क्या लेंथ होगी, क्या ये एक्स वैल्यू क्या होगी, वो आपको निकालना है। वो कैसे निकालेंगे, देखिए बहुत सिंपल बात है। टोटल यहां से लेके यहां तक का जो डिस्टेंस है that is capital B, okay, उसमें से हम ये छोटा बी माइनस कर देंगे, ठीक है, और उसको डिवाइडेड बाय 2 करेंगे तो आपको ऑटोमेटिकली 1.18 मीटर मिल जाएगा। लेकिन ये सारी चीजें बस स्क्वायर footing के लिए ही मायने रखती है, अदरवाइज ये किसी दूसरे के लिए मायने नहीं रखती है।
ओके, तो आपके पास x की वैल्यू आ गई विच बिकम 1.18 मीटर। उसके बाद अभी हम निकालेंगे फैक्टर्ड मोमेंट, क्योंकि इस पर्टिकुलर क्रिटिकल सेक्शन में हमें फैक्टर मोमेंट, मोमेंट असाइन करना है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे कुछ लिखा है, critical section for maximum bending moment is at the face of the column given by mu equals to PU मतलब फैक्टर्ड लोड इंटू बी मतलब ये पूरा डिस्टेंस इंटू एक्स स्क्वायर जो हमने ये निकाला इसका स्क्वायर करेंगे क्योंकि दोनों साइड में आएगा, डिवाइडेड बाय 2। तो यहाँ पे 268 हमने जो अपवर्ड प्रेशर इंटेंसिटी निकाली ये मल्टीप्लाई बाय 2.8 मतलब बी की वैल्यू इंटू 1.18 मतलब ये पर्टिकुलर फैक्टर उसका स्क्वायर करेंगे बाय 2। तो इससे हमें मिल जाएगा फैक्टर्ड बेंडिंग मोमेंट जो आपको यहाँ पे मिल गया है, दिस पर्टिकुलर वैल्यू जो क्या है 522.43 into ten raise to power six newton into M M. हमेशा ध्यान में रखना जो मोमेंट होता है वो न्यूटन इंटू एम एम में रहता है। नाउ अभी हमें ये भी निकालना है कि भाई साहब अभी हमारी डेप्थ ऑफ footing क्या होगी, ठीक है। हमने डीएफ जो निकाला that is depth of foundation indirectly, but what is my depth of footing. Okay, अभी डेप्थ ऑफ footing कैसे निकालते हैं चलो मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो हमारा नॉर्मल बेंडिंग मोमेंट है मतलब factored, sorry not normal, factored bending moment जो हमने ऊपर निकाला है, ठीक है, ये वाला जो फैक्टर्ड बेंडिंग मोमेंट है हम इसको लिमिटिंग मतलब व्हाट इज द लिमिट, क्या लिमिट होगी उसके साथ हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, मतलब M U equals to M U limiting करेंगे तो उससे आपको डेप्थ मिलेंगी। अभी ये जो पर्टिकुलर एम यू लिमिटिंग का फैक्टर है ये हर एक ग्रेड के हिसाब से ना वेरी होता है। जैसे हम यहाँ पे M twenty grade of use कर रहे हैं तो उसके लिए हम क्या लेंगे 0.138 एफ सी के बी डी स्क्वायर। अगर एफ ई 500 होता तो ये डिफरेंट होता। ओके, तो M U equals to M U limiting जो हम यहाँ पे कंसेप्ट यूज कर रहे हैं, किस लिए यूज कर रहे हैं, ताकि हमें डेप्थ मिल सके। अभी देखिए एम यू की तो वैल्यू आपके पास है, ठीक है। अभी हमारा अगर हम F E four one five use कर रहे हैं तो हमारा फंक्शन लगेगा 0.138 F C K into capital B into small D square. अभी हमारे पास एफ सी के मतलब क्या है 415 मतलब ग्रेड ऑफ कंक्रीट है 20, कैपिटल बी भी हमारे पास है 2.8, तो उसको एम एम में यहाँ पे कन्वर्ट कर दिया। हाँ, ये फार्मूला एम एम में होता है, ठीक है। अगर आपको मीटर में लग, मीटर में लगना है तो आपको एम यू को भी मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। उसके बाद जो डी है वो आपको निकालना है। अब ये इफेक्टिव डेप्थ है, ये ओवरऑल डेप्थ नहीं है। जब ये निकलेगा तो आप इसमें क्या करोगे, क्लियर कवर ऐड करोगे, तब जाके आपका ओवरऑल बनेगा। लेकिन ओवरऑल बनने के बाद आपको फिर से उसमें क्लियर कवर डिफाइन मतलब माइनस करना पड़ेगा, तब जाके आपको टेंटेटिव वैल्यू मिलेंगी जो कि इफेक्टिव कवर की रहेगी। ओके, तो देखिए हम क्या करेंगे यहाँ पे 0.138 इंटू एफ सी के हमारा हो गया 20, कैपिटल बी हो गया 2.8 और डी स्क्वायर हमारा यहाँ पे, तो उससे हमारा डी निकल गया 260 एम एम, ठीक है। Now for the footing to be safe in shear, अगर आपकी footing शेयर में सेफ रहना चाहिए मतलब उसमें क्रैक्स नहीं आने चाहिए, ओके, Shear increase the depth by 80%। तो हम क्या करते हैं, जो भी हमें डेप्थ मिली है हम उसको 80% से बढ़ा देते हैं। मतलब क्या, जो भी आपका 260 है उसको 1.8 से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। इन शॉर्ट अगर अभी लोगों को दिक्कत भी होती है 1.8 क्यों, देखिए अगर आप इसको ऐसे भी सॉल्व कर सकते हो। इन शॉर्ट मैं आपको बता देता हूँ, बहुत लोगों को दिक्कत होती है, ये ऐसे भी सॉल्व हो सकता है। D is equal to 260 into eighty percentage plus 260। देखिए हम इस पूरे footing को 260% से बढ़ा रहे हैं, इसका मतलब पहले जो 260 है उसको माइनस नहीं कर रहे, उसको तो वैसे ही रखना है, साथ में 80% और ऐड करना है। तो इसलिए हम क्या करते हैं, इस फैक्टर को 1 कंसिडर करते हैं, इसलिए हम इसमें 1.8 से हमने मल्टीप्लाई किया। इसका मतलब अभी जो आपको इफेक्टिव डेप्थ मिली है वो कितनी मिली है, 468 mm। ओके, अभी हम क्या करेंगे, अज्यूम करते हैं कि चलो इफेक्टिव कवर 60 mm लगा देते हैं। तो 60 mm अगर मैं इफेक्टिव कवर लगा रहा हूं तो मेरी ओवरऑल डेप्थ क्या होगी, ये 468 प्लस 60 तो ये हो गया 528 mm। तो 528 mm को मैं कंसीडर कर लेता हूं 550 mm। Let's consider 550 mm। So 550 mm is my final depth of footing. Okay, अभी ये 550 में से मैं 60 फिर से माइनस करूंगा ताकि मुझे इफेक्टिव डेप्थ मिले, ठीक है। तो यहां पे आएंगे स्मॉल डी इक्वल्स टू जो भी आपका 550 था उसमें से इफेक्टिव कवर माइनस करो, तो 550 माइनस 60 बिकम 490। इसका मतलब आपकी इफेक्टिव डेप्थ कितनी है, 490 है, और हमने पहले कितनी निकाली थी, 468। ठीक है, ये फर्क होता है, ये हमेशा ध्यान में रखना आपको। और ये आरसीसी में मतलब रेनफोर्स सीमेंट कंक्रीट में हमेशा ही होता है। ओके, नाउ यहाँ पे आप देखेंगे आपके पास अभी ओवरऑल डेप्थ भी आ गई 550 और इफेक्टिव डेप्थ भी आ गई कितनी, 460। अभी हम बात करेंगे पंचिंग शेयर के बारे में। जब जब आप footing निकालते हो आपको पंचिंग शेयर निकालना बहुत जरूरी होता है। अगर आप पंचिंग शेयर नहीं निकालोगे तो मतलब नहीं है। So checking for punching shear और टू वे शेयर, मतलब टू वे शेयर के बारे में बात कर सकते हो, पंचिंग शेयर के बारे में भी आप बात कर सकते हो। तो यहाँ पे इस तरीके से आपको डायग्राम निकालनी पड़ेगी। जैसे एक्सटर्नल जो आपको ब्लैक लाइन दिख रही है वो आपकी footing की है, इंटरनल जो है वो आपकी कॉलम की है, ठीक है। और उसके बगल में जो मैंने डॉटेड लाइन निकाली है at a distance of D by two equally distributed on all four sides, जैसे मैंने इस डायरेक्शन में निकाला है, ठीक है, यहाँ पे जो निकाला है, सिमिलरली ये भी डी बाई टू ही है, ये भी डी बाई टू है और ये भी डी बाई टू है, ठीक है। और हमने क्या किया, हम ये चेक कर रहे हैं कि कॉलम के बगल में का डिस्टेंस में कितना पंचिंग शेयर आता है, ठीक है। तो उसको D by two, D by two करके हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। तो हमें क्या करना है, हमें एल डैश निकालनी है, ठीक है। अभी एल डैश क्या होगा, L dash is nothing but यहां से, मतलब ये जो पर्टिकुलर पोर्शन है यहां से लेके यहां तक का डिस्टेंस, मतलब क्रिटिकल लेंथ क्या होगी उस पर्टिकुलर पंचिंग शेयर की, वो निकालना पड़ेगा। तो वो कैसे होगा, ये वाला डी बाई टू, ये डी बाई टू और ये बी। तो यहाँ पे देखो मैंने लिख दिया D by two, D by two और बी। अभी डी बाई टू मतलब क्या, जो भी आपका कॉलम का एक साइड है, ठीक है, कितना 490, उसको सॉरी जो डी मतलब डेप्थ, सॉरी डेप्थ को आधा करेंगे, ओके, प्लस विड्थ जो कॉलम की विड्थ है, प्लस फिर से डी बाई टू, तो ये आपको मिल गया 0.94 मीटर। तो ये आपका एक पर्टिकुलर लेंथ हो गया जो आपको पंचिंग शेयर के लिए यूज करना है। ओके, उसके बाद अभी हम बात करेंगे पंचिंग शेयर के कैलकुलेशंस के बारे में। बहुत लोगों को दिक्कत होती है पंचिंग शेयर के कैलकुलेशंस को कंसीडर अंडर समझने में, बट डोंट वरी, इस वीडियो में आपको ऐसा कुछ दिक्कत नहीं होगी बिकॉज मैंने यहाँ पे बहुत सिंपल तरीके से इस चीजों को मैंने बना के रखा है। तो ये जो पर्टिकुलर डायग्रामेटिकल रिप्रेजेंटेशन है, इसमें ऊपर से आपका पंचिंग शेयर आ रहा है, जो कि हम किससे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, पीयू से, और वो कितना आ रहा है 2100 किलो न्यूटन। ये कहां से आपको मिलेगा? आपको स्टार्टिंग में मैंने पीयू निकाल के दिया है, वहां से मिलेगा। ठीक है, इसके लिए आपको लेक्चर नंबर 1 भी देखना बहुत जरूरी है ताकि ये पूरा फ्लो आपको मैनेज हो जाए। ओके, और आप ये पर्टिकुलर न्यूमेरिकल आप अपने कॉलेज में भी यूज कर सकते हैं, आपके एग्जाम्स के लिए भी यूज कर सकते हैं, आपको काफी अच्छे मार्क्स इससे मिल सकते हैं। तो जब आप पंचिंग शेयर लगा रहे हो, जब आप किसी चीज को ऊपर से अगर लोड लगा रहे हो, तो उसको बैलेंस करने के लिए नीचे से भी तो लोड लगाना पड़ेगा। अगर आप नीचे से लोड नहीं लगाओगे तो डेफिनेटली ये चीज ऐसे ऊपर के लोड से सीधी नीचे चली जाएगी। ओके, तो ये चीजों को मैनेज करने के लिए we provide upward force. Okay, तो अपवर्ड फोर्स कैसे निकलता है? अपवर्ड फोर्स जो भी आपका पंचिंग शेयर है, पंचिंग सॉरी पंचिंग फोर्स निकल रहा है, उसको उस एल डैश के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। तो अपवर्ड फोर्स आपका कितना है, जो अपवर्ड प्रेशर इंटेंसिटी निकाला 268 मल्टीप्लाई बाय 0.94। अब ये 268 हमने कहां से लाया वो भी मैं आपको दिखा देता हूं। चलिए बैक चलते हैं अपन, ठीक है, सॉरी यहीं पे था। देखिए ये जो था अपना अपवर्ड प्रेशर इंटेंसिटी हमने यहां से लाया। तो इस अपवर्ड प्रेशर इंटेंसिटी को, ठीक है, आपको मल्टीप्लाई किसके साथ करना है, इस एल डैश के साथ मल्टीप्लाई करना है, तब जाके आपको अपवर्ड फोर्स पता चलेगा कि भाई साहब हमारा अपवर्ड फोर्स इतना है। ठीक है ना। उसके बाद जब आपको अपवर्ड फोर्स मिल गया तो वो कितना मिला, 237 किलोन्यूटन, मतलब 2100 किलोन्यूटन को नीचे से काउंटर बैलेंस करने के लिए आपको बस 237 किलोन्यूटन ही मिल रहा है। ठीक है, तो उसके बेसिस पे आपको सारी चीजें निकालनी पड़ेगी, उसके बेसिस पे आपको रेनफोर्समेंट डालना पड़ेगा। तो उसके लिए हमें सबसे पहले पंचिंग शेयर फोर्स निकालना पड़ेगा, जिसको हम क्या कहते हैं, व्यू कहते हैं। ओके, तो वो कैसे निकलता है, जितना भी आपका डाउनवर्ड फोर्स जा रहा है, मतलब ऊपर से जितना भी फोर्स नीचे जा रहा है, माइनस करेंगे नीचे से ऊपर आने वाले फोर्स से, तो वो आपको मिलेगा 2100 minus two three seven is equal to one eight six three kilo newton, जो कि रहेगा 1863 into ten raise to power three newton. उसके बाद आपको नॉमिनल शेयर फोर्स निकालना पड़ेगा, जो कि दिया होता है टाउ वी से। अभी वो कैसे निकलता है देखिए, tau V is nothing but जो भी आपका पंचिंग शेयर है डिवाइडेड बाय बी नॉट इंटू डी, अभी आप ये बी नॉट बोलेंगे, बी नॉट क्या है? B naught is nothing but perimeter. अगर आप किसी भी ज्योमेट्री को यूज कर रहे हो तो उसका पेरीमीटर आपको डेप्थ के साथ मल्टीप्लाई करना बहुत जरूरी होता है, नहीं तो वॉल्यूम कैसे निकलेगा, ठीक है। तो B naught is nothing but perimeter, वो निकालने का सबसे इजी तरीका है। जो भी आपको एल डैश मिला है, जो आप पंचिंग शेयर के लिए यूज कर रहे थे, उसको मल्टीप्लाई बाय 4 कर दो, क्योंकि ये स्क्वायर footing है। अगर रेक्टेंगुलर रहता तो क्या करते हैं आप, दो साइड जो इक्वल होती है उनके एडिशन करते हैं और यहाँ पे डाल देते हैं, मतलब A multiply by 2 plus B multiply by 2, okay. तो इस तरीके से आप भी आप कर सकते हैं। तो इसका यूज करके आपको पेरीमीटर मिल जाएगा, वो आप यहाँ पे डालेंगे, मतलब V U divided by B naught into D, जो डी आपके पास है डेप्थ ऑफ footing, तो आपको मिल गया one nought one point one zero newton पर एम एम स्क्वायर। उसके बाद आपको परमिसिबल शेयर स्ट्रेस निकालना है, जिसका नाम है, जिसको हम टाउ सी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो परमिसिबल शेयर स्ट्रेस निकालने के लिए आपका फार्मूला है 0.25 अंडर रूट एफ सी के। तो 0.25 अंडर रूट एफ सी के की हमारी वैल्यू कितनी है, 20, तो हमको कितना मिल गया 1.12 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। अभी क्या है कि यहाँ पे आपको कुछ क्रॉस चेक करना है। यहाँ पे जो आपका टाउ वी है, मतलब नॉमिनल शेयर फोर्स, अगर आपका permissible shear stress tau C से छोटा है, ओके, इसका मतलब आप सेफ हो पंचिंग शेयर में। अगर आपका नॉमिनल शेयर स्ट्रेस ज्यादा होता है परमिसिबल शेयर स्ट्रेस से, तो आप सेफ नहीं हो, आपका स्टेटस फेल्यूर है, ओके। तो ये आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो ये जो स्टेटस मैंने यहाँ पे लिख के रखा है, ये आपको हमेशा एग्जाम में आपको लिखना ही पड़ेगा, उसके अलावा आपका न्यूमेरिकल सही नहीं बैठेगा, ओके। नाउ अभी हम बात करेंगे डिजाइन ऑफ स्टील के बारे में कि हमको किस तरीके से डिजाइन ऑफ स्टील करना है, किस तरीके से हमको डिजाइन ऑफ स्टील का मैटर यहाँ पे सॉर्ट आउट करना है। So just wait a minute, मैं मेरे इस एरिया को, ठीक है, यहाँ से लेके आता हूँ ताकि आप सब लोगों को मैं प्रॉपरली सारी चीजें यहाँ पे दिखा सकूँ। Just wait a minute, okay, let me bring it down, okay, या ठीक है, ओके। अभी आप बोलेंगे ये क्या था, <laughs> ओके। नाउ देखिए, अभी हम बात करेंगे डिजाइन ऑफ स्टील के बारे में कि हमें किस तरीके से डिजाइन ऑफ स्टील करना है। डिजाइन ऑफ स्टील करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो फार्मूला होता है आरसीसी में, वो होता है area of steel is equals to 0.5 F C K upon F Y, जो मैंने यहाँ पे रेड कलर में लिखा है। AST equals to 0.5 FCK upon FY in bracket 1 minus under root of 1 minus 4.6 MU by FCK BD square in bracket complete capital B into small d। तो यहाँ पे सारी वैल्यू रख दो, ठीक है। ये बहुत सिंपल सा फार्मूला है। अगर साइट पे भी कहीं पे काम कर रहे हो और अगर आपको क्रॉस चेक करना है कि भाई एरिया ऑफ स्टील कितना लगने वाला है, तो आप क्या करना है, एफ सी के एफ वाई मतलब grade of concrete, grade of steel, साथ ही साथ आपका बेंडिंग मोमेंट कितना है, फैक्टर्ड बेंडिंग मोमेंट की बात कर रहा हूं। उसके बाद व्हाट इज विड्थ, पूरे footing की विड्थ और footing की डेप्थ, और फिर से उसको मल्टीप्लाई कर दो। तो ये फार्मूला अगर आप यूज करते हो तो आपको ऑन द साइट आप बता पाते हो कि एरिया ऑफ स्टील आपका क्या है, ठीक है।
तो यहाँ पे मैंने सारी वैल्यू रख दी है, ओके, मैंने सारा footing की चीजें मैंने यहाँ पे रखी, आप देख सकते हो। तो मुझे एरिया ऑफ स्टील मिल गया कितना, three zero nine nine, three zero nine nine point eight one M M मुझे ये क्या मिल गया, एरिया ऑफ स्टील मिल गया। अभी इस पर्टिकुलर एरिया ऑफ स्टील को यूज करके मैं चाहता हूं कि मैं इस नंबर ऑफ बार प्रोवाइड करूं, number of steel bar provide करूं। अभी मैं कैसे कर पाऊंगा, तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, प्रोवाइडिंग 12 एम एम बार। अभी मैं मान के चलता हूं कि चलो मुझे 12 एम एम के बार प्रोवाइड करने हैं। अभी आप में से कोई ऐसे भी लोग होंगे जो चाहेंगे, चाहेंगे कि 16 एम एम का बार यूज करो, आप कर सकते हो, ठीक है। तो उसको किस तरीके से मैनेज करते हैं वो मैं आपको बता रहा हूं। देखिए यहाँ पे एक सिंपल सा फार्मूला है, वो ऐसा है, number of bar equals to four A S T upon pi into five square, या फिर आप सिंपल तरीके से यूज कर सकते हो, वो ऐसा है कि area A S T equals to okay number of bar pi by four okay into diameter का स्क्वायर। तो यही फार्मूला है जो कि मैंने यहाँ पे जंगल जगलिंग करके बना के रखा है। ये 4 कहां से आया, ये पाई बाय 4 का फैक्टर है। जब मैं इसको इधर मल्टीप्लाई करूंगा तो ये क्या हो जाएगा, A S T into four by pi into five square equals to number of bar, जो हमने यहाँ पे किया है। एकदम सिंपल एंड शॉर्ट, ओके। तो इसका यूज करके आप साइट पे और इंटरव्यू में भी इस क्वेश्चंस के आंसर दे सकते हो, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है और आने वाले वीडियोस में ये आपको काफी हेल्प करेंगे, राइट। तो देखिए अभी जब मैं ये सारी चीजें कर रहा हूं तो मैंने यहाँ पे सारी डिटेल्स भरी है कि 4 मेरा एएसटी जो यहाँ पे निकला वो मैंने यहाँ पे डाल दिया, डायमीटर कितना यूज करा वो मैंने यहाँ पे डाल दिया, तो आपको मिल गया 27.4। अब मेरे को बताओ आप 27.4 के, अ, इतने यूज कर पाओगे? नहीं, 27.4 कहां से लाओगे? There should be equivalent value. चलो इसको हायर वैल्यू कंसीडर कर, नेक्स्ट हायर वैल्यू कंसीडर करते हैं जो कि 28 है, मतलब 28 बार 12 एम एम के आपको डालने पड़ेंगे। तो उसके बाद आपको डेवलपमेंट लेंथ भी चेक करनी पड़ेगी। चलो तो डेवलपमेंट लेंथ का भी हम कैलकुलेशन कर लेते हैं। तो डेवलपमेंट लेंथ के कैलकुलेशंस के लिए सबसे पहले आपको फार्मूले यूज करने हैं। ये सारे फार्मूले मैं खुद नहीं बता रहा हूं, ये I S code 456 खुद बताता है। So is equals to L D, L D मतलब क्या, development length is equals to point eight seven F Y into five divided by four into tau B D. तो यहाँ पे 0.67 हमने रख दिया, एफ वाई मतलब हमारा 415 हो गया, फाइव मतलब हमारा 12 एम एम हो गया, divided by 4 into tau B D, tau B है यहाँ पे देखिए टाउ बी है ये, ओके, टाउ बी डी जो कि हमारा 1.6 इंटू डी है, तो उससे हमें मिल गया कितना 564.14 एम एम, जो कि हमारा डेवलपमेंट लेंथ रिक्वायर्ड है कि हमें इतना चाहिए बाबा, इससे कम नहीं प्रोवाइड कर सकते, इससे कम प्रोवाइड करेंगे तो आपका footing गया काम से, ठीक है। अभी हमें दूसरा कंसेप्ट ये भी है कि L D equals to X minus effective cover. अभी एक्स क्या है, ये जो एक्स है that is Capital B minus small D, जो भी आपका कैपिटल बी है minus small D by two अगर आप करते हो तो वो आपका क्या हो जाएगा, इफेक्टिव कवर हो जाएगा। ठीक है, तो ये मैंने यहाँ पे डाल के यहाँ पे लिखा है। तो आपको क्या करना है, वेरी सिंपल, ठीक है, ये हमने यहाँ पे निकाला 1180, बस 1180 में से हम इफेक्टिव कवर माइनस कर देते हैं। ठीक है, इसमें से अगर मैं इफेक्टिव कवर मतलब जो 60 एम एम माइनस कर दूंगा तो मुझे यहाँ पे एलडी मिल जाएगा जो कि अवेलेबल है, जो कि हमारे पास प्रेजेंटली अवेलेबल है। तो एलडी अवेलेबल हमेशा एलडी रिक्वायर्ड से ज्यादा होना चाहिए या इक्वल्स टू होना चाहिए, तभी आपका डिजाइन सेफ होता है। तो देखिए हमारा यहाँ पे सिंस हमारा जो एलडी है, ठीक है, ये रिक्वायर्ड से ज्यादा है, इसलिए ये हमारा स्टेटस सेफ है। ठीक है, अभी हम हमारे नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर जाते हैं जो हमारा फाइनल डायग्रामेटिकल रिप्रेजेंटेशन है। आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है, ये हमारा फाइनल डायग्रामेटिकल रिप्रेजेंटेशन है जिसमें हमने इस पूरे कॉलम को, ये हमारा ऊपर का कॉलम है, ठीक है, नीचे का हमारा footing है। इस तरीके से आपको पूरा you know diagrammatical representation देना पड़ेगा। साथ ही साथ आपको ये भी बताना पड़ेगा कि ये जो हमेशा footing वाले बार होते हैं ये टू ए बार होते हैं जो हम यहाँ पे लगा रहे हैं। ठीक है, इस तरीके से आपको footing का टॉप व्यू दिखाना पड़ेगा और कॉलम का जो टॉप व्यू है वो आपको इस तरीके से दिखाना पड़ेगा, या फिर हम 8 बार प्रोवाइड कर रहे हैं 18 एम एम डायमीटर के। ठीक है, यहाँ पे आपको बताना पड़ेगा कि 6 एम एम के बार हम प्रोवाइड कर रहे हैं जो कि 280 M M centre to sorry क्या कर दिया मैंने, ठीक है, 6 एम एम बार है जो हम two, two eighty M M two close link arrangement के हिसाब से प्रोवाइड कर रहे हैं, जो मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया। तो अगर वीडियो अच्छा लगा है तो थैंक यू सो मच। इस नोट्स को अगर आपको देखना है, इसको सीखना है, यूज करना है, तो आप इसको यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप मेरे वेबसाइट पे जाइए सिविल नोट्स डॉट कॉम, ठीक है, इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स के ऊपर दी है। अगर आपको कहीं भी नहीं मिलता है तो आप मेरे वेबसाइट के ऊपर जाइए, ओके, वहां पे आप नोट्स में, आरसीसी नोट्स में जाके इसको यूज कर सकते हैं। Okay, and thank you so much कि आपने वीडियो देखा है। ऐसे ही देखते रहिए, मुस्कुराते रहिए और हाँ, अपना ख्याल जरूर रखिए। Okay, have a nice day guys, bye bye.